नमस्कार। दूरदर्शन यादगिरी की हिंदी प्रोग्राम की आज ये एक खास प्रस्तुति है। इसमें मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। हमारी संस्कृति में हम जब किसी से मिलते हैं तो हम नमस्कार करके अभिनंदन करते हैं, पर आज पूरे देश में जय श्री राम की जो लहर गूंज उठी है, तो आज हम ये कार्यक्रम की शुरुआत जय श्री राम और हैप्पी दिवाली से करते हैं। दिवाली क्यों? हमारे माननीय प्रधानमंत्री ने बोला है जनवरी 22, इस बार दिवाली पहले आ गई। हर भारतीय अपने घर में जनवरी 22 को एक दिया जलाएगा। क्यों? ayodhya में एक बहुत खास इवेंट होने जा रहा है, उसी बारे में आज चर्चा करने आज हमारे साथ तीन बहुत ही खास मेहमान मौजूद हैं हमारे स्टूडियो में। उनका हम स्वागत करते हैं और मैं आपसे उनकी रूबरू कराती हूँ कि आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं रामचंद्र राव जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में। ये एक एडवोकेट हैं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी काफ़ी केसेस लड़ चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी हैदराबाद जो उनका चैप्टर है, हैदराबाद का जो यूनिट है, इसके ये एग्जीक्यूटिव मेंबर रह चुके हैं। हैदराबाद यूनिट भारतीय जनता पार्टी के ये प्रेसिडेंट रह चुके हैं। और ये तो हुआ उनका पॉलिटिकल और लीगल करियर। एकेडेमिया से जुड़े हैं, बार काउंसिल ऑफ इंडिया के ये मेंबर हैं, नलसर जो लॉ यूनिवर्सिटी है उसके ये गवर्निंग काउंसिल में रह चुके हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब हम आपकी मुलाकात करवाएंगे प्रेमलता श्रीवास्तव जी से। Doctor Premlata Srivastava double MA किया है इन्होंने और पीएचडी करा है एक बहुत ही अनोखे टॉपिक पे जो कि हनुमान जी पे इनका विषय रहा है। तो बिना हनुमान के श्री राम और बिना श्री राम के हनुमान नहीं, तो इनका एक बहुत ही खूबसूरत सा आज पर्सपेक्टिव हम जानने की कोशिश करेंगे कि ऐतिहासिक जो सिग्निफिकेंस रहा है राम मंदिर का, राम जी की हमारी ayodhya भूमि का, उस पे ये हमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव देंगे। सरकारी महिला विश्वविद्यालय बेगमपेट में ये संस्कृत की हेड ऑफ डिपार्टमेंट रह चुकी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर प्रेमलता जी दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में।
नमस्कार।
अब हम आपकी मुलाकात करवाएंगे ऋषभ देव शर्मा जी से। आपका बहुत बहुत स्वागत है ऋषभ जी दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो।
जय श्री राम।
जय श्री राम। <laughs> इन्होंने एमए और पीएचडी किया है हिंदी में, इंटेलिजेंस ब्यूरो के ये ऑफिसर रह चुके हैं। 2019 से अब तक मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय उर्दू विश्वविद्यालय में ये बतौर कंसल्टेंट रहे हैं। दक्षिण भारतीय हिंदी प्रचार सभा मद्रास के ये प्रोफेसर रहे हैं।
चौदह काव्य संग्रह, बारह आलोचना ग्रंथ, सात निबंध संग्रह, दो किताबों के ये लेखक रहे हैं। इंटरेस्टिंगली इनकी एक किताब अब आई है जो है रामायण संदर्शन, जिसमें रामायण से जुड़ी छोटी-छोटी जो कहानियां हैं उस पर इन्होंने किताब लिखी है। आपका एक बहुत इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव हम सुनेंगे ऋषभ जी इस इस पूरे मुद्दे पर और इस पूरे इवेंट पर। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है और इस कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं जय श्री राम से।
जय श्री राम।
<laughs> पाँच अगस्त 2020 को हमारे माननीय प्रधानमंत्री द्वारा ayodhya में राम भूमि पे जो भूमि पूजन हुआ था, वहीं से इस मंदिर के कंस्ट्रक्शन की जो शुरुआत हुई है। इसका बैकग्राउंड हम देखें तो काफ़ी टर्बुलेंट रहा है, इसका जो हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस रहा है कई सदियों से। तो मैं आपसे शुरुआत करना चाहूँगी रामचंद्र जी, हमें ये बताइए कि अभी तक की जो जर्नी है, आज हम जो ये खूबसूरत राम मंदिर की जो बिल्डिंग देख रहे हैं, जो आ, माना जाता है कि विश्व का तीसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है ये, उसकी हमें यहाँ तक की जो जर्नी रही है उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
नहीं नहीं, ये जो सफ़र है, ये सफ़र जो है अभी हाल ही में नहीं, ये कम से कम पंद्रह सौ बाईस एडी से शुरू हुई है इसकी।
जी जी।
जब बाबर ने यहाँ पर रामलाला के जो मंदिर को वहाँ पर उखाड़ कर वहाँ पर उन्होंने एक मस्जिद की स्थापना की थी।
जी।
और इसके बाद उस समय से आज तक इस देश के सारे जनता में एक आकांक्षा थी कि रामलाला के मंदिर को वहाँ भव्य मंदिर बनाया जाए।
जी।
ये यहाँ पहली जो देश की आकांक्षा, देश की जो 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 इच्छा थी वो वहाँ पर बनना चाहिए था।
इच्छा थी। जी।
दूसरी बात यह रही कि आज जो वहाँ पर कार्यक्रम होने जा रहा है बाईस तारीख को, तो अभी किसी का लेख मैं पढ़ रहा था, उसने कहा कि वाल्मीकि ऋषि से राज ऋषि मोदी तक।
जी। जी। अच्छा।
यह राज ऋषि मोदी, क्योंकि इसकी जो मंदिर बनने की जो कल्पना थी लोगों में, वो साकार इसलिए हुई है क्योंकि नरेंद्र मोदी जी जो प्रधानमंत्री हमारे देश के, उन्होंने पूरे देश से और पूरे समुदाय से, सारे <clears throat> religious group से उन्होंने अपील की है कि ये जो है ये देश के लिए सम्मान की बात है और इसमें धर्म और सांप्रदायिकता कुछ नहीं है और हम सब मिलकर यहाँ एक भव्य मंदिर बनाएंगे।
जी। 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 जी।
और ऐसा ही हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था दो, दो हज़ार उन्नीस में, उसके बाद जो निर्णय लिया गया है, मैं समझता हूँ इस देश में जो वो हमारे जो प्लूरलिज्म है यहाँ पर, हिंदू मुस्लिम यूनिटी हो या हमारे देश की जो सेक्युलर जो हम बोलते हैं बार बार उसकी भावना हो, ये सब हमें आज वहाँ राम मंदिर में दिखाई देगा।
जी। जी। जी।
देखिए ayodhya में हिंदूस हैं, मुस्लिम्स हैं, हर लोग हैं, लेकिन हर हर मतलब मज़हब के लोग, हर जाति के लोग आज इसका स्वागत कर रहे हैं।
जी।
इसके दो बात हैं।
एक तो ऐतिहासिक जो संघर्ष रहा है कि यहाँ पर राम मंदिर बने, दूसरी बात यह है कि एक न्यायिक निर्णय से आज यहाँ पर एक मंदिर की ये स्थापना जो लोगों में कई सालों से उनके दिलों में थी, ये बन रहा है।
जी। जी।
और तीसरी बात यह है, मंदिर बनने का जो समय है 22 जनवरी जो बन रहा है, 22 जनवरी को जो होगा प्राण प्रतिष्ठा, ये हमारे भारतीय के लिए और भारतीय मूल के लोगों के लिए पूरे विश्व में एक सबसे गर्व की बात रहेगी।
जी जी।
It's a very proud moment for every Indian, every man who has got Indian roots.
जी।
ये रहेगी बात। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि आज जो इस आ, आ, मैं कहता हूँ कि जो राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठान हो रही है, ये भारतीय भारतीय लोगों के लिए एक एक इमोशनल इशू है। एक एक अपने सब लोग आज इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने उन्होंने <clears throat> ये कॉल दिया है कि हम घरों में दिवाली मनाएं, दीप जलाएं, क्योंकि राम जो है ये भगवान के रूप में नहीं देखते, राम को किसी धर्म से नहीं जोड़ा जा सकता है, राम को भारत की संस्कृति से जोड़ते हैं हम, संस्कृति से जोड़ते हैं हम।
जी जी। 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 नहीं जोड़ा जा सकता, ट्रू। जी।
और राम कहीं भी आप देख लीजिए, उन्होंने कोई मिराकिल नहीं किया था, कहीं वो ऐसा नहीं कहते हम।
जी।
राम एक राजा था, एक मर्यादा पुरुष, राम के क्वालिटीज, अरे ये राम की जैसा है, ये किसी के लड़के लड़की को शादी कर देते हैं, कहते हैं अरे पूरे राम के लक्षण है, ऐसा बोलते हैं।
जी। जी।
और ये बात जो है, राम जो शब्द है, राम जो राज जो है, ये एक रूलर, अब गांधी जी ने कहा था राम राज्य लाएंगे, तो ये राम राज्य का जो है मतलब ये है कि सारे लोग खुशहाल रहें।
जी।
तो इसीलिए आज राम राज्य हमारे देश में एक पहला कदम है कि राम राज्य में हमारे मंदिर बन रहा है यहाँ पर, और हम सब बहुत खुश हैं।
जी जी।
और जो आपने कहा जय श्री राम, जय श्री राम राम मंदिर से नहीं है, भारत की मट्टी से जुड़ा हुआ है। क्योंकि आप गांव में जाएंगे तो लोग कहेंगे राम राम भैया या सिया राम भैया, जय सिया राम जी की, और इसी से बना है जय श्री राम।
जय।
और आज हर बच्चा बच्चा इस देश में जय श्री राम कहता है, तो हमारे लिए बहुत गर्व की बात है।
जी। जी, आपने एक बहुत ही खूबसूरत पॉइंट मेंशन किया कि ayodhya में हर आ, हर मज़हब को मानने वाले लोग रहते हैं, हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, और ये जो देश में एक सेक्युलर और पीसफुल तरीके से जो ayodhya का एक्सेप्टेंस आया है, जिस तरह से सारे देश ने एक्सेप्ट किया है कि ayodhya में राम मंदिर बनेगा, उस उसकी हम चर्चा करना चाहते हैं। उस इस खूबसूरत सा जो प्लेटफॉर्म बना है, पूरे देश को जो एक जोड़ने की कोशिश करी है हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने और सुप्रीम कोर्ट के इस वर्डिक्ट ने, उस उसको हम सराहना करते हुए ऋषभ जी आपसे पूछना चाहेंगे कि इस इस ayodhya जन्मभूमि, जैसे हम मानते हैं कि ayodhya राम की जन्मभूमि है, ऐसा हमारा मानना है, ऐसा हमारी हमारी मान्यता है, ayodhya की सांस्कृतिक और ऐतिहासिक क्या वैल्यू है हम हम भारतीयों के लिए? मैं ना हिंदू बोलूँगी ना मुस्लिम, बट हम भारतीयों के लिए ayodhya की क्या ऐतिहासिक और वैल्यू है?
पूनम जी, ये ठीक है कि हम ये कह रहे हैं आज कि ayodhya को हम राम जन्मभूमि मानते हैं, मानते नहीं हैं, राम जन्मभूमि है।
जी। है।
और राम जन्मभूमि है कि जब हम स्थिति कह रहे हैं तो उसका, उसका कारण यह है कहने का कि हमारे पास इसका एक जिसे कहें कि प्रशस्त साहित्य हमें पूरा प्राप्त होता है। आदरणीय प्रेमलता जी इस विषय को और बेहतर ढंग से समझा सकेंगी कि ayodhya का अस्तित्व राम से बहुत पहले, यानी राम की शायद सौ के आसपास पीढ़ियां उस राम से पहले गुजरती हैं।
अच्छा, अच्छा,
इक्ष्वाकु वंश के राजा भगवान ऋषभदेव के का समय जिन्होंने असी मसी और कृषि का आविष्कार किया, यानी एक तरह से जो सभ्यता है, मानव सभ्यता को आगे बढ़ाने के लिए एक परिवर्तन बिंदु जिनके राज्य को कहा जाता है, ऐसे भगवान ऋषभदेव इक्ष्वाकु वंश के आदि पुरुषों में माने जाते हैं। और उनकी वंशावली में आगे चलते हुए एक सुदीर्घ परंपरा हमें प्राप्त होती है हमारे ग्रंथों में, या कि रघुवंश जैसे महाकाव्य में भी प्राप्त होती है। और वहाँ से वो चलती हुई अब आगे वो फिर यानी राम का अवतार होता है, किन परिस्थितियों में इस पृथ्वी पर राम की आवश्यकता पड़ती है, भगवान विष्णु के अवतार के रूप में, बल्कि परब्रह्म के अवतार के रूप में राम जन्म लेते हैं दशरथ के घर में। यहाँ एक चीज़ मुझे अचानक याद आ रही है, कहीं अपने बाल्यकाल में पढ़ी हुई, कि ये ayodhya जो है यह वास्तव में एक रूपक, एक मेटाफर के रूप में हमारे जीवन का प्रतीक है, हमारी देह का प्रतीक है, मानव देह का प्रतीक है, जिसमें हम एक जिसे कहते हैं चरम शांति चाहते हैं, <laughs> जहां कोई युद्ध न हो, अयुद्ध, ayodhya, जहां युद्ध न हो।
उहुँ। अच्छा। ayodhya, ओह!
इसी से अवध, जहां किसी का वध न हो।
वध ना हो। अच्छा।
साकेत, जहां पर निरंतर केतु यानी झंडे अर्थात ध्वजाएं, विजय की पताकाएं फहराती रहें, जहां यानी किसी प्रकार के युद्ध की कोई संभावना नहीं, शांति की परिस्थितियां हों।
अच्छा। अच्छा। ओह!
और यदि यह देह है अवधपुरी, जिसे कि आ, हमारे यहाँ की सप्त पुरियों में से एक अत्यंत दिव्य पुरी माना गया है, यदि वह देह का प्रतीक है तो इस देह में जब दशरथ,
जी। अच्छा।
जो दसों इंद्रियों का रथी हो, जिसके वश में दसों इंद्रियां हों, अर्थात मन। इन दसों इंद्रियों का स्वामी मन है और उस मन के साथ जुड़ी हुई हैं तीन रानियां, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण।
आ, जी।
और इन तीन रानियों के चार पुत्र हैं, चार पुरुषार्थ,
अच्छा।
धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। और राम इनमें क्या है? रामो विग्रहवान धर्म, राम साकार धर्म है।
अच्छा।
धर्म का यहां अर्थ कोई मजहब और रिलीजन नहीं, बल्कि धर्म का अर्थ है मानवीय कर्तव्य। तो राम विभिन्न प्रकार के, जिन्हें कहें कि घात प्रतिघातों के बीच में मानवीय कर्तव्य का निर्धारण करने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम हैं, वे ayodhya में जन्म लेते हैं। इस ayodhya की बड़ी महिमा जो है इस रूप में भी है कि राम को अपनी जन्मभूमि से कितना प्रेम है, इस संबंध में एक उक्ति प्रचलित है, जिसे कभी हम वाल्मीकि रामायण की समझते हैं और कई बार हनुमान नाटक की कहा जाता है कि राम कहते हैं लक्ष्मण से लंका से वापस लौटते समय कि अपि स्वर्णमयी लंका न मे लक्ष्मण रोचते।
अच्छा।
हे लक्ष्मण, यद्यपि यह लंका सोने की है, न मे रोचते, मेरा मन यहां नहीं लगता, मुझे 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 ये नहीं चाहिए।
अच्छा।
जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी।
स्वर्गाद
अरे वाह,
ayodhya मेरी जन्मभूमि है और वहां मेरी जननी, मेरी माताएं हैं। वो स्वर्ग से बड़ा है, वो सुख स्वर्ग से बड़ा है उनकी गोद में रहने का। और यह अवसर है राम को उनकी जन्मभूमि में पुनः प्रतिष्ठित करने का अवसर। इसीलिए जैसा कि अभी कहा गया, यह संपूर्ण भारतवंशियों के लिए, चाहे वे दुनिया में कहीं भी हों, अत्यंत गौरव का क्षण है।
ब्यूटीफुल।
और निश्चय ही जैसा हमारे साकेत महाकाव्य में मैथिली शरणगुप्त वर्णन करते हैं कि देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने, स्वर्ग से मिलने धरा से जा रही।
से जय।
यानी स्वर्ग के साथ वह जब आज हम राम की प्राण प्रतिष्ठा का उत्सव वहां मना रहे हैं, जिसे आप दिवाली की संज्ञा दे रहे हैं, इस दिवाली के माध्यम से, इस प्राण प्रतिष्ठा के अवसर के माध्यम से अयोध्यापुरी वास्तव में किसी स्वर्ग के, जिसे कहें कि सौंदर्य से अलंकृत हो रही है।
जी।
और निश्चय ही जो इधर ayodhya जाने वाले लोग हैं वो बता रहे हैं कि कुछ वर्ष पहले की ayodhya और आज की ayodhya में उन्हें वही अंतर दिखाई देता है कि जो आप कहें कि एक अलौकिकता और दिव्यता जो सोई हुई थी, जो टेंट में थी, वह अलौकिकता और दिव्यता अब प्रकट हो रही है, दिव्यता और भव्यता प्रकट हो रही है।
बहुत जी
यह अवसर हम लोग अपने जीवन में देख सके, इसलिए हम, मैं समझता हूं कि बहुत सौभाग्यशाली हैं।
बहुत ही खूबसूरत। आपने जो अलग-अलग बातें बताई हैं, जैसे ayodhya, अवध, राम राज्य का यही शायद हमारा आ, समय आ चुका है कि राम राज्य यहाँ पे एस्टैब्लिश हो, और नाम में भी जो इतनी छोटी-छोटी मैसेजेस है वो हम हमें पता नहीं था। तो बहुत आपका धन्यवाद कि आपने हमें इन, इन सब चीज़ों से आज you know introduce कराया, हमें रूबरू कराया। आ, मैं सुन रही थी कि आप जब ऋषभ जी अपनी कविताएँ और ये पंक्तियाँ जो बोल रहे थे, आप भी साथ में गुनगुना रहे थे, आप आपको भी बहुत मज़ा आ रहा था बोलने में। प्रेमलता जी, आ, आप साहित्य से काफ़ी जुड़ी हैं, आपका पीएचडी का टॉपिक जैसे मैं बता रही थी आ, हनुमान चरित से जुड़ा है।
जुड़े हैं।
आ, बिना राम के हनुमान नहीं और राम के बिना हनुमान नहीं, तो ये मतलब ये इन सब इनकी जोड़ी तो आ, पूरी पूरी गाथा हमें पता है। तो हमें ये बताइए कि हिस्टोरिकली, जैसे मैंने ऋषभ जी से भी पूछा, ayodhya की मान्यता किस तरह से आज जो ayodhya की जर्नी यहाँ तक हम आए हैं, राम का जो प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है 22 जनवरी को, उसकी इतिहास में हम क्या मान्यता देखते हैं?
देखिए, हम जो है सबसे पहले पिछला इतिहास अगर उलट कर देखें तो स्कंद पुराण में ayodhya नगरी को जो है भगवान विष्णु का चक्र माना है। वो शायद गोल है उसका व्यास, इसीलिए शायद उन्होंने ऐसा कहा है। इसके बाद हुआ ये कि रघुवंशी राजाओं ने, जो कि बहुत ही दानशील थे, अपने समय में प्रजा के लिए उन्होंने कुएँ खुदवाए। उनकी, उनके, आ, आ, उनकी दृष्टि में प्रजा का पालन अपने बच्चों के पालन जैसा था, इसीलिए उन्होंने अपना जो कुछ कमाया सब कुछ है ना प्रजा पर खर्च कर दिया। जब दशरथ पंद्रह साल के हुए उस समय उनके पास कुछ नहीं था। उन्होंने अपनी वीरता के बल पर कौशल राज पर हमला किया, आक्रमण किया और कौशल राज को जीत लिया। कौशल राजा ने उनको अपनी पुत्री कौशल्या से शादी करवाई, आधा राज्य दिया। जब आधा राज्य लेकर वो आए उस समय यो ayodhya बिल्कुल जंगल की तरह थी। वहाँ उन्होंने लाकर लोगों को बसाया और उसको नाम दिया ayodhya।
इस, जिसका मतलब है कोई भी उसको जीत नहीं सकता। जिस तरह से उज्जैन को उज्जैनी या जय का प्रतीक माना जाता है, उसी तरह से ayodhya को भी जय का प्रतीक ही माना जाता है। दशरथ अपने जीवन में अपने चारों ओर जितने भी छोटे-छोटे राज्य थे उन पर आक्रमण करते, उनकी प्रजा को अब संवेदना से देखते और इसीलिए वो चक्रवर्ती कहलाए। उन्होंने अपना सारा जीवन युद्ध में बिताया, इसीलिए उनकी वृद्धावस्था में उनको इतने बड़े राज्य को संभालने के लिए एक चक्रवर्ती होने के कारण उनको मुश्किल ये हुई, कठिनाई ये हुई कि इतने बड़े राज्य को कौन संभालेगा, क्योंकि उनको उस समय तक पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई थी।
जी।
इसीलिए उन्होंने अपने जो ऋषि हैं, जो कुलगुरु हैं, वशिष्ठ जी हैं, उनको बुलाया और अपनी चिंता व्यक्त की। उस समय तक दशरथ वृद्ध हो चुके थे। उन्होंने कहा कि इस समय हमारा कर्तव्य है कि हम प्रजा के विषय में ही सोचें, क्योंकि हमारे इक्ष्वाकु वंश के राजाओं ने प्रजा के विषय में ही सोचा है और प्रजा के लिए ही अपने प्राण दिए।
जी।
उसी तरह मैं भी अपनी प्रजा को अपने, अपनी संतान की तरह मानता हूँ और मैं चाहता हूँ कि इनको, इनके ऊपर राज्य करने वाला मेरा पुत्र भी इसी तरह का हो। उन्होंने पुत्रेष्टि यज्ञ किया, जिसमें से दिव्य पायस निकला और वो अपनी दोनों रानियों में बांट चुके थे। आ, लेकिन दोनों रानियों ने दयापूर्ण अपना आधा आधा हिस्सा तीसरी रानी को दिया और इस तरह से कौशल्या के राम हुए और कैकेयी के भरत हुए और सुमित्रा के लक्ष्मण और शत्रुघ्न। इस तरह से चार पुत्रों का जन्म हुआ।
अच्छा।
इस समय जैसा कि इतिहास कहता है कि जैसे ही राम का जन्म हुआ, ayodhya पुरी में चारों तरफ सब दिव्य दिव्यता का आभास होने लगा। सरयू नदी जो बिल्कुल धीरे बहती थी उसमें उबाल आने लगा, चंद्रमा अपनी पूरी प्रखरता से चमकने लगा। इस तरह के जो दिव्य लक्षण थे वो राम के जन्म से ही सबको मिलने लगे और राम में अद्भुत प्रतिभाएं थी और शायद आने वाले समय के लिए जो हिंदू संस्कृति है उसमें एक पुरुषोत्तम लक्षण दिखाने के लिए ही शायद राम का जन्म हुआ था।
जी।
इसीलिए उस समय से अब तक हम सिर्फ राम का नाम लेने से ही बहुत खुश हो जाते हैं, प्रसन्न हो जाते हैं। सिर्फ राम का नाम लेने से ही हमको पता चल जाता है कि उस समय किस तरह किस तरह का प्रजा पालन हुआ करता था।
जी।
उसके बाद जब राम ने अप, आ, लंका से लौटने के बाद, जिस तरह से अभी अभी ऋषभ देव जी ने कहा है कि लंका में उन्होंने लंका में बिल्कुल कदम नहीं रखा था, क्योंकि उन्होंने विभीषण को बुलाकर, आज भी वो जगह है हमारे पास रामेश्वरम में जहां उन्होंने विभीषण का राज तिलक किया था, उन्होंने कभी भी लंका में कदम नहीं रखा। और जहां युद्ध क्षेत्र था, युद्ध क्षेत्र भी वो लंका के बाहर ही था। इस तरह से उन्होंने कभी भी, जिस तरह से उनके बुजुर्गों ने, इक्ष्वाकु वंश के राजाओं ने प्रजा का पालन किया, राम भी उसी तरह का प्रजा पालन करना चाहते थे। जब धीरे धीरे जब राम को भी वृद्धावस्था आने लगी तो उस समय उनके पुत्र कुश ने परिपालन हाथ में लिया और वहाँ से शुरू होता है ayodhya का संपन्नता। ayodhya का जो जो संपन्नता थी वो कुश के हाथों से बहुत आगे बढ़ी, क्योंकि राम ने कुछ समय ही तक राज्य किया था। उसके बाद उन्होंने लक्ष्मण को दिया था, लक्ष्मण के बाद कुश ने लिया। कुश के प्रभाव से ये ayodhya नगरी बहुत दिनों तक, चौवालीस राजाओं ने उसके बाद रघुवंश के चौवालीस राजाओं ने ayodhya पे राज किया और ayodhya का ह्रास हुआ महाभारत में। महाभारत में जब राजाओं ने, जो रघुवंश के राजा थे, वो महाभारत में कौरवों के पक्ष में उन्होंने युद्ध किया था और इस तरह वो मारे गए।
जी। जी।
तो जो कौरवों कौरवों की सेना में मिलकर जो ayodhya की जो सेना थी, उसमें सारे लोग मारे जाने के बाद ayodhya उजड़ गई, क्योंकि वहाँ पर नौजवान नहीं थे, राजा नहीं थे, और धीरे धीरे लोगों ने आसपास के गांव में जाके बसना शुरू कर दिया। इस तरह से ayodhya का ayodhya वीरान होती गई। थोड़े समय के बाद, सौ सालों के बाद शायद, वहाँ पर फिर मौर्य वंश ने, गुप्त वंश ने आकर राज्य किया, फिर से ayodhya को बसाने का प्रयत्न किया। और एक समय ऐसा कहते हैं कि उन सप्तपुरियों में काशी, हरिद्वार, ayodhya, कांची, द्वारका और दो दूसरी दो नगरियों का नाम भी आता है। इन सब में उन शास्त्रों में उनका नाम लिखा लिखा गया कि ये सप्तपुरी को इतना श्रेष्ठ माना गया कि उसको स्वर्ग से उसकी तुलना की गई। तो
इसीलिए आज शायद ये कोशिश हो रही है कि ayodhya में जैसे हाँ उसी तरह का एक माहौल बनाया जाए, उसी तरह से हाँ उसी तरह की, जैसे आप बोल रहे हो, दिव्यता लाई जाए और सारे राम राज्य को हम वापस लाने की कोशिश करें, उसी तरह का एक माहौल बनाने की कोशिश करें, एक जो सारे भारतवासियों की जो एक आकांक्षा थी कि राम जन्मभूमि में हम राम को वापस ले आए, वहाँ उन्हें वापस स्थापित करें, उनकी प्राण प्रतिष्ठा करें, आज वो सपना सच होने जा रहा है।
उसी तरह का, हाँ, उसी तरह, हाँ, दिव्यता लाई जाए, उसी तरह की दिव्यता लाई जाए।
तो ये तो हमने एक ऐतिहासिक और सांस्कृतिक जो धारणा थी आप सबसे सुनी। हम ये जानना चाहते हैं रामचंद्र राव जी आपसे कि जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया था 2019 में, if I am not wrong, तो काफ़ी समय लग गया यहाँ तक पहुँचने में, बट ये एक सार्थक कोशिश रही है। I think पूरे विश्व में सब लोगों ने कंट्रीब्यूट किया इस मंदिर में, कहीं ना कहीं नेपाल से पत्थर आया और कई कई जगहों से सबने अपना कंट्रीब्यूशन देने की कोशिश करी है मंदिर में। तो किस तरह से राम मंदिर ने पूरे विश्व में भारतीयों को और लोगों को जोड़ने की ये जो कोशिश करी है, इसके बारे में हमें बताइए।
देखिए, ये राम मंदिर जो ये आंदोलन था, एक अपने आप में एक आंदोलन था।
जी।
और जैसे मैंने कहा कि 1528 में जब बाबर का आक्रमण हुआ था, उसके बाद जब अंग्रेज़ों ने भारत छोड़ा तो कलेक्टर के हाथ में आया था। फिर बाद में कलेक्टर ने उसके गेट्स खोले, फिर बाद में विवाद हुआ, फिर न्यायालय में गए।
जी। जी।
न्यायालय में कई तरह से इसके <clears throat> कई केसेस चले, कई लोग इसके ऊपर लिटिगेशंस किए।
जी। जी जी।
फिर हाई कोर्ट से, फिर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में फाइव बेंच के जो जजमेंट थी, उसके बाद जो है इसके एक एक अपने आप में एक सोल्यूशन मिल गया।
जी।
और ये सोल्यूशन मिलने के बाद आज जो मंदिर यहाँ बन रहा है, तो इसकी जो लंबी जो लड़ाई जो यहाँ के लोगों ने जो जिनकी मैंने कहा था आकांक्षा थी जिनके कि हम यहाँ पर भव्य मंदिर बनाए रामलाला जी की, क्योंकि हम विश्वास करते हैं कि राम जी का जन्म यहीं हुआ है।
लड़ी है। जी।
और राम ही क्यों, देखिए राम से ही देश का इतना क्यों लगन है, क्यों इतना जुड़ा हुआ है हमारी संस्कृति से। हमारी संस्कृति नहीं, अगर आप देखेंगे तो विश्व में कई ऐसे देश हैं जहाँ पर राम उनके नस नस में और लहू लहू में है।
जी। जी।
जैसे आप जकार्ता इंडोनेशिया जाएंगे, आज वहाँ पर वो मुस्लिम देश है, लेकिन वहाँ पर रामायण जो है ऑफिशियली होता है।
ट्रू। अच्छा।
वहाँ के जो रामायण जो है, वहाँ के आज मंदिर जो है वहाँ के, वो पूरा रामायण की कथा बताती है।
जी।
और वहाँ पर आप वहाँ उनके जो एयरलाइंस है उसका नाम है गरुड़ा एयरलाइंस।
अच्छा।
हाँ, और थाईलैंड जाएंगे आप, वहाँ थाईलैंड में भी जो है वहाँ के राजा को राम कहते हैं।
जी।
और आज जो वहाँ का जो है राजा वो आज बुद्धिस्ट कंट्री है, लेकिन वो उनके बैंक ऑफ कुबेरा है, उनकी जो ऑफिशियल बैंक है।
अच्छा। ओह!
और वहाँ पर आप उनकी जो एयरपोर्ट है उसका नाम है स्वर्ण भूमि एयरपोर्ट।
जी।
और आप एयरपोर्ट के अंदर आप जाएंगे तो वो जो अमृत का जो कलश के लिए असुर और असुर मंथन होता है, वो आप वो वहाँ देखेंगे, विष का जो मंथन हो गया, जो अमृत निकला है, उसके बड़ी एक मतलब जो है, मतलब जहाँ भी आप जाएंगे, अगर आप मॉरिशस जाएंगे तो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर का नाम था राम शिवसागर राम गुलाम।
मंथन हुआ था, हाँ। वहाँ पे बना हुआ है। जी।
तो अफगानिस्तान जाएंगे, कहीं भी जाइए, देश विदेश में कहीं भी जाइए, देखिए राम से और रामायण से जुड़ी हुई कई देश हैं।
जी। जी।
और इसका मतलब यह है कि राम जो है केवल भारत के इस इतिहास से ही नहीं, पूरे विश्व के इतिहास से जुड़े हैं। तो मैं इसीलिए कहता हूँ कि ये विश्व भारती पूरे देश में, अगर आप मेक्सिको जाएंगे वहाँ भी एक मायन सिविलाइजेशन था, वो मायन सिविलाइजेशन में अजित, किंग अजीता बहुत ग्रेटेस्ट लीडर थे।
ट्रू। जी। जी। जी।
और आप अफगानिस्तान जाइए, और तो पाकिस्तान तो अपना ही भाग था, वो तो बाद में वो अलग हुआ है।
जी।
तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो राम की जो पूजा करते हैं, जो राम को मानते हैं, वो सिर्फ भारत में नहीं है, पूरे विश्व में है।
जी।
और आज जो है वो हिंदू हो, मुसलमान हो, कोई भी हो, आज विश्व में आज राम मंदिर के लिए सब लोग अपना अपना योगदान दे रहे हैं।
ट्रू। जी।
जैसे आपने कहा कि नेपाल से कुछ आए हुए हैं, क्योंकि नेपाल कहा जाता है कि सीता माता का वहाँ पर ये है, मायके है वहाँ पर।
जी।
और इसी तरह हम हर जगह से यहाँ से शिलान्यास के लिए ईंट भेजे यहाँ से, यहाँ से, और उसी उन्हीं ईंटों का वहाँ पर आज प्रयोग हुआ है मंदिर के निर्माण में।
अच्छा। जी। अरे वाह!
तो देश में हर बच्चा बच्चा ये जो है जान के खुश होता है कि हमारे गांव से एक ईंट वहाँ पहुँचा है। ayodhya की मंदिर के निर्माण में आज भारत देश की मिट्टी हर भाग से आई हुई है।
अरे वाह!
और हर अभी अभी बता रहे थे कि हैदराबाद से वहाँ के जो दरवाज़ा बने हुए हैं, मुख्य द्वार वगैरह, यहाँ की लकड़ी को लेके गया, टिम्बर जो अनुराधा टिम्बर डिपो यहाँ हैदराबाद में बोइनपल्ली में है, उन वो बना रहे हैं वहाँ पर जो है बड़े मतलब पूरे 108 दरवाज़ा बनाए हुए हैं, वो पूरे हैदराबाद का योगदान है।
जी। जी। ओह!
चला अच्छा, और सुनिए, वहाँ पर एक किसी ने दक्षिण से एक अपना एक बहुत बड़ा ये बेल
अच्छा। <laughs>
घंटा भेजा मद्रास, मद्रास।
घंटा उन्होंने दिया है मद्रास मद्रास से।
अच्छा।
तो तो एक बात यह है कि देश के कोने कोने से, केरल से, हैदराबाद से, मद्रास से, हर लोग अपना अपना योगदान कर रहे हैं।
जी। तिरुपति से लड्डू भी जा रहे हैं वहाँ पे।
तिरुपति से लड्डू वहाँ जाएंगे और हर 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 दिन, हर मतलब 22 तारीख को देश के हर मंदिर में लोग अपने आप, किसी राजनीति से जुड़ा नहीं है ये, अपने आप खुद वॉलंटरली वहाँ जाएंगे, पूजा करेंगे, पाठ करेंगे, ये ऐसा निर्णय ले रहे हैं।
जी। वेरी ट्रू। जी।
और घरों में ज्योति जलाएंगे, हम दीप जलाएंगे। ये दीपावली है हमारे लिए।
जी। जी।
दीपावली मनाने के लिए कई कारण होते हैं।
जी, जी।
जब और ये जो है, ये एक खुशी की लहर आज पूरे देश में है। एक तरफ तो उनका योगदान रहा है कार सेवकों की तरफ से, एक तरफ जो है उनके उनके देश की, उनके गांव की मिट्टी और गांव के पत्थर, गांव की ईंट वहाँ पर आज उस मंदिर में लगे हुए हैं।
जी। जी।
तो इसीलिए मैंने कहा आपसे कि ये जो मंदिर बन रहा है, ये सिर्फ ayodhya के तक सीमित नहीं है, भारत के सीमित नहीं है।
जी,
ये इसका जो असर है ये भारत के बाहर, उसीलिए कहता हूँ विश्व भारती राम जो है ये विश्व के एक ऐसे पर्सनली एक पर्सन के बोलते you are is a man to be emulated. उनको उनको देख के हमें उनसे सीखना चाहिए किस तरह राम एक कैसे हैं, तो राम राम कैसे राजा थे, राम कैसे व्यक्ति थे, और राम ने कितने कष्ट उठाए, राम ने अपने पिता की बात मानी।
very true, very true. जी
तो ये सब जो है और आ, मतलब आज बच्चे सीखते हैं, जो उसके साथ साथ उनको भी पता चलेगा।
जी जी। हर देशवासी को, हर भारतीय को एक सेंस ऑफ ओनरशिप है <clears throat> मंदिर को लेकर कि हमारे देश से <clears throat> मिट्टी गई है या हमारे शहर से दरवाजे गए हैं या हमारे शहर से वहाँ की जो घंटी है वो गई है, तो एक सेंस ऑफ ओनरशिप लगता है हमें मंदिर को लेकर।
सही बात,
और ये जो आप बोल रहे हैं कि Ram is a person to be emulated, मुझे लगता है कि राम एक मर्यादा पुरुषोत्तम है। अब आज हम उन्हें भगवान के रूप में पूजते हैं, but Ram is also a way of living. जैसे राम अपने अपने पिताजी की बात सुनी, वो एक आदर्श राजा थे, वो एक आदर्श बेटे थे, वो एक आदर्श पति थे। तो ये सारा कुछ एक समाज जो हम आज देखते हैं, शायद आज की यूथ में, आज की जनता में जब वो राम के बारे में पढ़ेंगे, राम मंदिर के बारे में पढ़ेंगे, तो उनकी वैल्यूज़ के बारे में भी पढ़ेंगे और ये एक जो चेंज आएगा सोसाइटी में, so Ram will become a way of living. तो ये भी एक बहुत ही, जैसे हम बोलते हैं ना, सोची समझी प्लानिंग है देश को एक एक समाज को सुधार कर एक अलग लेवल पर लेके जाने की।
एग्जैक्ट।
तो ये भी एक बहुत अच्छा मूवमेंट जागरूक हुआ है आज हमारे देश में। ऋषभ जी, मैं अब आपके पास आकर ये पूछना चाहती हूँ कि इस मूवमेंट के बारे में, या ये जो सोसाइटी में अब हम चेंज देख रहे हैं राम मंदिर के प्रति, राम के you know Ram का जो ओवर the years हमने सोसाइटी में जो इमेज चेंज हुई है, इसके बारे में आप हमें कुछ बताइए।
हाँ पूनम जी, बहुत ही रोचक प्रश्न है आपका। <laughs> और मैं कुछ छोटे छोटे चार पांच बिंदुओं के रूप में इस बात को रखना चाहूँगा कि राम की जो छवि भारतीय मन में है वह एकायामी नहीं है,
जी। अच्छा।
मल्टी डायमेंशन, बहुत सारे उसके आयाम हैं।
अच्छा, ट्रू।
और सबसे बड़ी बात तो यही कि वे एक साधनहीन साधारण मनुष्य जिसे वनवास मिल गया है,
जी,
जिसके बारे में हमारे निराला जी कहते हैं, उनके मुंह से कहलवाया है कि धिक साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध, कि जिन्हें घर से बस धनुष बाण लेकर के निकल गए,
जी।
सारा साधन जो है जिससे कि लंका को उन्हें विजय करना है,
वो पीछे छोड़
जी।
वह सब उन्होंने अपने से बनाया। तो ऐसे एक साधनहीन जिसके पास पर्णकुटी भी नहीं है, वो भी अपने आप जाकर के बनानी है वन में, एक ऐसे वनवासी या कहें कि जिसे रावण बार बार वनवासी और तपस्वी कह करके हिकारत से देखता है, एक ऐसे व्यक्ति से लेकर के और एक ब्रह्म तक के रूप में उनकी प्रतिष्ठा जो है वह उनके व्यक्तित्व, चरित्र और एक प्रकार से चरित्र निर्माण के लिए उनके चित्र और चरित्र दोनों में जो संभावनाएं हैं उनको हम इसमें देखते हैं।
अच्छा। वाह। जी।
मैं अगर क्रम से बात करना चाहूं या कहूं कि ऊपर से बात शुरू करूं, क्योंकि जब हम राम की बात करते हैं भारतीय मानस में राम एक अवतारी पुरुष के रूप में माने जाते हैं।
जी।
और अवतारी पुरुष जब हम कहते हैं तो वहीं यह तय हो जाता है कि राम का जो आगमन है वह पृथ्वी पर लोक रक्षण के निमित्त हुआ है।
अच्छा।
वे पृथ्वी की रक्षा करने के लिए और पृथ्वी पर जो, जैसे हम आज की भाषा में कहें तो जो आतंक फैला हुआ था, हा? अकेला रावण ही नहीं है, उस समय की सारी की सारी जो परिस्थितियां हैं वे ऐसी आतंककारी परिस्थितियां थी कि पृथ्वी, सारी पृथ्वी भूमंडल त्रस्त था।
जी। ओ।
और यह भूमंडल त्रस्त था इसीलिए भगवान से प्रार्थना की गई कि हमारी रक्षा कीजिए, और तब प्रभु ने अवतार लिया।
जी।
ये हमारी, इसे आप धार्मिक कहें, सांस्कृतिक कहें या कहें कि हमारी रग रग में यह विश्वास जो है वह बजता है।
जी।
और उसके उसके उसका जो स्वरूप है वो यही है कि ईश्वर अंश जीव अविनाशी। एक अद्वैत का भाव है, वो ईश्वर भी है और वो जीव भी है, वो पूर्ण भी है और वो अंश भी है। ये एक भाव जो है। और उसका जो स्वभाव है वो कैसा है?
मंगल भवन अमंगल हारी, कि वह जो ब्रह्म है किस रूप में आ रहा है?
अच्छा।
मंगल भवन, अर्थात इस पृथ्वी पर सब प्रकार का मंगल हो, सबका कल्याण हो, इस भावना के साथ आ रहा है। कैसे होगा मंगल? ये कह देने से थोड़ा ही हो जाएगा मंगल कि चलो आज से सब जगह मंगल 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 चिल्ला लें तो हो जाएगा। <laughs> नहीं, अमंगल हारी, इसके लिए कुछ एक्ट करना पड़ेगा।
अमंगल हरि। हाँ। जी।
क्या अमंगल का हरण करना पड़ेगा? मंगल जो है, मंगल मंगल भजने से मंगल नहीं होता, अमंगल का नाश करने से मंगल होता है।
जी।
तो ये जो भाव है यही राम को लोक मंगलकारी बनाता है।
जी।
और राम के साथ जब सीता आती हैं तो वो सर्वश्रेयस्करीम सीताम नतोहम राम वल्लभाम, राम की प्रिया सीता क्या है? सर्वश्रेयस्करीम, सबका कल्याण करने वाली है। रावण का भी वे कल्याण ही करती हैं, उसी बहाने पृथ्वी का कल्याण होता है।
अच्छा।
तो ये एक भाव है, एक चीज है कि हम यह मानते हैं कि राम के भीतर, इसे हम इस रूप में भी कह सकते हैं, ये कोई आवश्यक नहीं है कि हम यही कहें कि कहीं किसी सातवें आसमान से, किसी वैकुंठ से कोई ब्रह्म उतर कर आया।
हाँ।
नहीं, व्यक्ति के भीतर ब्रह्म प्रकट हुआ। राम के भीतर ये जो ईश्वरीय, जिन्हें आप दिव्य गुण कहते हैं, वे प्रकट होते हैं मंगल भवन अमंगल हारी के रूप में।
जी।
और राम से जो सीखने वाली चीज है, हम कहते हैं कि हमारे पास एक आ, हमारी पीढ़ियों के लिए एक आदर्श है राम।
जी।
और वो कैसा है कि जल में रहना लेकिन भीगना नहीं, पानी पर चलना लेकिन भीगना नहीं, सारे ऐश्वर्य के बीच में रहना,
अरे बाप रे! <laughs> अच्छा। हाँ।
ईश्वर है, ऐश्वर्य के बीच में रहते हैं लेकिन निर्लिप्त रहना, अनासक्ति जिसे कृष्ण कहते हैं आगे।
ब्यूटीफुल,
और वह क्या चीज है? प्रसन्नताम यान गताभिषेकतः तथा न ममलो वनवास दुखतः। अभी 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 तो सूचना मिली थी शाम को कि कल तुम्हारा राज तिलक हो रहा है।
ब्यूटीफुल।
राम उछलने नहीं लगते, धीरता बनाए रखते हैं। और सूरज निकलते ही क्या होता है?
अच्छा। वनवास, वास।
वनवास हो जाता है। तब वो रोने नहीं लगते।
कर्तव्य भाव से वे अपने जो उन्हें भूमिका मिली है उस भूमिका का निर्वाह करते हैं और यही कहते हैं कि यदि माता-पिता का आशीर्वाद मेरे साथ है तो मेरे लिए वन और भवन में कोई अंतर नहीं। तो यह जो एक अनासक्ति का भाव है, एक निर्लिप्तता का भाव है, इसकी आज बड़ी आवश्यकता है, क्योंकि हमारे भीतर एक ऐसी मोहाशक्ति बन गई है कि ध्यायते विषयान पुंस संगस्तेषु उपजायते संगात संजायते काम कामात क्रोधो विजायते क्रोधात भवति सम्मोह सम्मोहात स्मृति विभ्रम स्मृति भ्रंशात बुद्धिनाशो बुद्धिनाशात प्रणश्यति।
वाह, बिल्कुल।
के यह जो आसक्ति है, चरम आसक्ति, आज हम एक ऐसे समय में जी रहे हैं जिसका बीज शब्द ही जो है वह आसक्ति है, भोग है। यह भोग और आसक्ति जो है, यदि इसे हम कहें कि बेलगाम हो जाए तो यह विनाश की तरफ ले जाता है। और हम देख रहे हैं पूरी दुनिया में यह घटित हो रहा है कि किस प्रकार से हम जलवायु परिवर्तन का संकट झेल रहे हैं, हम किस प्रकार से इस पृथ्वी के शायद वास्तव में रसातल यदि कहीं हो तो वहां जाने की स्थितियों से दो चार हो रहे हैं।
बिल्कुल,
ऐसे में भोग और त्याग के बीच संतुलन, यह राम हमें सिखाते हैं, इसलिए हमें राम की जरूरत है। और मैं कहता हूं यही, ये जो हम राम मंदिर की बात कर रहे हैं वह ऐसे राम के गुणों का प्रतीक है।
ब्यूटीफुल
मैं कहूंगा कि ये रामत्व है, रामत्व की प्रतिष्ठा है, केवल राम नाम के किसी व्यक्ति या अवतार की नहीं, रामत्व की प्रतिष्ठा है, राम संस्कृति की प्रतिष्ठा है। और इसमें जैसा मैंने पहले भी कहा कि अमंगलहारी होना बड़ा जरूरी है, क्योंकि चारों तरफ से अमंगल घेर रहा है, और जब अमंगल चारों तरफ से घेरे तो पीठ नहीं फेरी जा सकती।
जी।
आवश्यकता पड़ने पर क्रोध भी करना जरूरी।
अच्छा,
राम जब देखते हैं कि दंडकारण्य में अस्थियों के एक तरह से ढेर लगे हुए हैं, सब तरफ अस्थियां बिखरी हुई हैं, राक्षसों ने किस तरह का अनाचार अत्याचार फैला रखा है, तो वे कहते हैं, तुलसी कहते हैं उनके मुंह से, निशिचरहीन करो मही, मैं इस पृथ्वी को राक्षस विहीन कर दूं। जीरो टॉलरेंस इसी का नाम है।
वाह। <laughs>
निशिचरहीन करो मही, भुज उठाए प्रण कीन। राम ने भुजा उठा करके प्रण किया कि मैं इस पृथ्वी को निशिचरहीन कर दूंगा।
तब तक सीता का हरण नहीं हुआ था कि आप ये कहें कि व्यक्तिगत कारण से, कोई व्यक्तिगत कारण नहीं था, सामाजिक कारण है।
अच्छा। सामाजिक था।
और देखिए इसी के साथ जुड़ी हुई है, जैसे मैंने पहले भी कहा, जो इंक्लूसिवनेस है, समावेशिता है। राम के पूरे चरित्र में एक समावेशिता है। वे जब घर से निकलते हैं तो केवट से मिलते हैं, वे अपने घर से निकलने के बाद निषादराज गुह से मिलते हैं, वे आगे ऋषियों से मिलते हैं, वे आगे जाकर के जटायु से मिलते हैं, वे आगे जाकर के हनुमान और सुग्रीव से मिलते हैं, वे विभीषण से मिलते हैं।
अच्छा। अच्छा। जी।
और ये सब क्या है? ये सब उस समय की अलग-अलग सामाजिक श्रेणियां हैं। अलग-अलग सामाजिक श्रेणी के तमाम लोगों का एक तरह से उन्होंने अपने साथ समावेशन किया।
ओह!
इस इंक्लूसिवनेस, इस समावेशिता के कारण राम सिर्फ ayodhya के नहीं हैं।
जी। जी।
राम, अभी आपने जैसा कहा कि हर किसी को ओनरशिप वाली बात आपने जो कही थी कि हर किसी को लगता है राम मेरे हैं और ये राम का घर मेरा घर है।
ओनरशिप हाँ, हाँ। मेरे हैं।
ये जो राम का घर है ये मेरा घर है, यह जो अनुभूति है ये राम के पूरे जीवन में जो समावेशिता है उससे निस्सृत होता है।
जी।
और एक बिंदु की तरफ मैं और ध्यान देना चाहूंगा आपका कि राम के चरित्र में प्रेम भी बहुत गहरे बसा हुआ है।
जी। अच्छा।
राम का बड़ा प्रेम अपने माता-पिता के प्रति है और पिता का प्रेम तो उनके प्रति अद्भुत है कि राम का वियोग दशरथ क्षण भर भी जैसे ही पता चलता है कि नहीं राम वापस नहीं आए तो तुरंत ही वो राम राम कह करके धड़ाम गिर जाते हैं।
जी। जी।
ये, ये तो दशरथ की तरफ से, लेकिन राम की ओर से कि वे किस प्रकार से अपने पिता के द्वारा दिए गए वचन की रक्षा के लिए यह सारा कुछ स्वीकार करते हैं, ये तो पक्ष है ही।
वचन का।
लेकिन एक जो कोमल पक्ष है राम का, जो हमें जब वो सीता के प्रथम दर्शन करते हैं वहां से दिखाई देता है।
जी।
और राम का जो स्वरूप है हमारे यहाँ वह प्रेममय स्वरूप है। राम ही केवल प्रेम पियारा, राम को केवल प्रेम प्रिय है।
अच्छा।
और सीता के लिए जब वो संदेश भेजते हैं अपना, तो उसमें वो कहते हैं कि तत्व प्रेम कर मम अरु तोरा, जानत एक प्रियामन मोरा। हे प्रिय, हे सीते, तुम जानती हो मेरा एक ही मन है, मेरे दो मन नहीं होते।
हाँ।
और वो एक मन क्या है? सो मन सदा रहत तो ही पाही।
राम और सीता कितने ही दूर रहे, दूर नहीं है, मेरा वह मन सदा तुम्हारे पास रहता है, जानु प्रेम रस इतने ही माही।
ब्यूटीफुल।
ऐसा प्रेम चाहिए। सीता कहीं रहे, ये परिस्थितियां हो सकती हैं कि सीता की परीक्षा ले दिखानी पड़े।
जी।
राम नहीं है, राम नहीं ले रहे हैं वो परीक्षा, वो लोक के निमित्त, लोकाराधन के निमित्त। राम एक स्थान पर कहते हैं, उत्तर रामचरित में संभवतः है कि लोकाराधन के निमित्त यदि मुझे सीता का भी परित्याग करना पड़े तो मैं पीछे नहीं हटूंगा। ये बीज, ये बीज शब्द है उस जो उत्तर रामचरित है उसका, भवभूति की कृति। और यही राम के चरित्र की विशेषता है कि उनके लिए मैं और मेरा नहीं, हम और हमारा अधिक महत्वपूर्ण है।
जी। हम हमारा।
वे प्रजाराधन के लिए, लोकाराधन के लिए तमाम तरह के कष्ट झेल सकते हैं, अपनों को वे कष्ट में डाल सकते हैं, लेकिन प्रजा को कष्ट में नहीं डाल सकते।
जी।
और यहीं से एक चीज बस, उनका जो लोकतंत्र का आदर्श है वो निकलता है कि जब राम का राज्याभिषेक होता है तो वे जिन्हें सभासद नियुक्त करते हैं, अपनी सभा समिति बनाते हैं, उसे एक विशेष अधिकार देते हैं।
ये अच्छा।
और वह अधिकार है, जो अनीति कछु भाखों भाई, हे भाई अगर मैं कुछ भी अनीति करूं जो नीति सम्मत न हो, जो आज की भाषा में कहें संविधान सम्मत न हो, अगर मैं ऐसा कोई कदम उठाऊं तो मोहि बर जाऊं, तो तुम मुझे रोकना, टोकना।
जी। जी।
और कैसे टोकना?
अच्छा।
भय बिसराई, भय को छोड़ करके निर्भीक भाव से तुम मुझे टोक लेना। तो मैं कहना यह चाहता हूं कि राम का एक व्यक्ति रूप है, राम का एक राजा रूप है, राम का एक परमात्मा रूप है, और ये सारे रूप मिलकर के हमें एक सांस्कृतिक विग्रह के रूप में राम का निर्माण करते हुए दिखाई देते हैं।
जी। जी।
और यही सांस्कृतिक विग्रह का नाम ही मेरे विचार से रामत्व और राम संस्कृति है।
आपने हमें परिचय कराया राम की उस छवि से, राम के उस रूप से जो हमें कहीं ना कहीं लगता है कि ये मुझ में भी है, ये आप में भी है, ये हमें एक आदर्श जो वैल्यूज़ होते हैं, चाहे वो अपने माँ-बाप के प्रति हो, चाहे वो आपके पार्टनर के प्रति हो, और बहुत ज़रूरत है आज के समय में इस तरह के वैल्यूज़ को अपने अंदर लाने की। तो हम केवल राम मंदिर की प्रतिष्ठा नहीं कर रहे हैं, हम केवल राम को घर वापस नहीं ला रहे हैं, हम कहीं ना कहीं अपने अंदर उन वैल्यूज़ की अ, वैल्यू स्थापना करने की कोशिश कर रहे हैं।
स्थापना,
तो ये जो एक लहर दौड़ पड़ी है हमारे देश में, अभी तो हम केवल इस एक्साइटमेंट में हैं कि राम मतलब प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, राम जी अपने घर वापस आ रहे हैं, पर धीरे-धीरे जैसे लोग वहाँ जाएंगे, वहाँ का माहौल देखेंगे, वहाँ की एनर्जी फील करेंगे, तब हमें ये रियलाइज़ होना चाहिए, तब हमें ये देखना चाहिए कि राम जिन वैल्यूज़ के प्रतीक है, जो वो हमें बताना चाहते थे उनकी जीवन जीवन शैली के माध्यम से, उनके रिश्तों के माध्यम से जो वो हमें बताना चाहते थे, उन्हें हमारे अंदर उतारने की बहुत आवश्यकता है, बहुत ज़रूरत है। तो प्रेमलता जी, आपसे मेरा प्रश्न ये है कि राम की ये जो छवि है, जैसे ऋषभ जी ने बहुत खूबसूरती से इतना सब कुछ बताया, बाकी जो जनता है, आपने हनुमान के पर्सपेक्टिव से जो पीएचडी करी है, हमें ये बताइए कि जो आसपास की उनकी जनता है, जो आसपास की उनकी प्रजा है, उनके घर वाले हैं, उन्हें किस रूप से वो देखते थे? राजा के रूप में, अपने पति के रूप में, बेटे के रूप में, या उस परमात्मा या विष्णु के उस सातवें अवतार के रूप में जो यहाँ पे एक सामाजिक उद्धार करने आए थे? आ, हम किस रूप से उस राम को देखें जो आज ayodhya में आने वाले हैं?
इन सब का भी उत्तर एक ही है कि वाल्मीकि रामायण के बालकांड में जब नारद जी से ये पूछा गया कि पृथ्वी पर कोई ऐसा चरित्र है जो संसार के लिए वर्षों तक, जब तक ये पृथ्वी रहेगी, जब तक ये चांद सूरज रहेंगे, जब तक ये नदियां रहेंगी, पहाड़ रहेंगे, उस समय तक मर्यादित रहेगा, कौन सा ऐसा चरित्र है? तो नारद जी ने कहा था कि एक ही एक चरित्र है, वो है राम का। और इसीलिए वाल्मीकि रामायण का प्रादुर्भाव हुआ।
अच्छा।
वाल्मीकि जी को ये वो कहा जाता है, वो तो दस हज़ार साल पहले की बात है, लेकिन समसामयिक मानते हैं उनको। उन्होंने राम के चरित्र को जिस तरह से लिखा है वो ये स्थापित करने के लिए कि राम जो है कोई दिव्य पुरुष नहीं थे, बल्कि वो हमारी तरह मनुष्य ही थे, जिसमें अहंकार, द्वेष, ईर्ष्या सब तरह की भावनाएं थी, लेकिन उन्होंने उसको कभी लोगों के सामने प्रदर्शित नहीं किया और उसको मार कर किस तरह से इंद्रिय निग्रह मनुष्य को करना चाहिए, इस बात को स्थापित किया।
जी।
यही चीज़ है वो वर्षों से, हजारों वर्षों से हम हिंदुओं में, हम भारतीयों में ये दिव्यता प्रदान करती है कि मनुष्य को जो अप, अपने में जो अच्छाइयाँ लाना चाहिए, वो ये सारी संस्कृति में आपको दिखाई देती है। इसीलिए उनको पुरुषोत्तम कहा गया है। पुरुषोत्तम का अर्थ है पुरुष में उत्तम। पुरुष से यहाँ मनुष्य से है, मानव में जो उत्तम चरित्र है वो राम का चरित्र माना गया है।
बिल्कुल।
इसीलिए शायद इतने सालों के बाद भी हम लोग आज भी श्री राम कहते हैं और हम प्रसन्न होते हैं। वो जो संस्कृति है, वो जो समाज के प्रति, वो जो परिवार के प्रति और वो जो अपनी प्रजा के प्रति उन्होंने जो कुछ किया, वो इसलिए आज तक स्थापित है क्योंकि वो एक मर्यादित है।
जी।
इसीलिए हम लोग उनको मर्यादा पुरुषोत्तम राम के नाम से जानते हैं।
ये तो था एक हिस्टोरिकल टेक, एक कल्चरल टेक ऑन ayodhya की जो हिस्ट्री अभी तक रही है, राम की जो छवि हमने उभरते हुए देखी है, आज की स्थिति में वो कितना रेलेवेंट है। uh, अब बात करते हैं आज की प्रेजेंट सिचुएशन के बारे में। रामचंद्र राव जी, काफ़ी ayodhya में अब एयरपोर्ट बन चुका है, ट्रेन्स काफ़ी वहाँ पे अब आ चुकी हैं, हर इंसान मेंटली <laughs> फिजिकली चाहे टीवी पे देखे या किसी भी तरह से ayodhya के इस प्राण प्रतिष्ठा जो होने वाली है 22 जनवरी, उससे जुड़ना चाहता है। मोदी जी की भी एक अपील रही है कि आप प्लीज़ भीड़ मत बढ़ाइए ayodhya में, 22 जनवरी को अपने घर में हाथ जोड़ के दिया जलाइए, दिवाली मनाइए। दिवाली हालांकि राम से ही एसोसिएटेड है तो दिवाली इस साल शायद जल्दी आ गई। पूरे इस इकोसिस्टम में किस तरह से हमने देखा है कि देश भर में, खासकर कि ayodhya में, किस प्रकार का जो डेवलपमेंट कह सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोसिस्टम और इवन कल्चरली किस तरह से लोग जुड़ गए हैं?
जैसे आज हम जानते हैं कि भारत देश में हमने जो यहाँ के जो आक्रमणकारी थे, सिकंदर आया था, बाबर आया था, फिर चंगेज़ खान आया, कई तरह के लोग हमारे पर आक्रमण किए थे और हमारी संस्कृति को ध्वंस किया था।
जी,
और इसी बैकग्राउंड पर सबके दिलों में ये एक, एक इच्छा थी कि जो राम जी का जो जन्म स्थान है उसको जो आक्रमणकारी ने उसको उन्होंने जब हम, हम ध्वंस वंस किया था, वहाँ एक भव्य मंदिर बने और आज ये बनने जा रहा है।
जी,
उसके लिए श्रेय जाता है सबसे पहले नरेंद्र मोदी जी को और सारे इस देश की जनता को जो इन्होंने जिनका समर्थन किया।
जी, जी,
ये पहली बात रही। दूसरी बात ये है, ये इसको मंदिर या कुछ एक स्ट्रक्चर की तरह नहीं देखना चाहिए। जैसे मैंने कहा कि ये कल्चरल आइडेंटिटी है, ये एक जो हम अपने लिए एक, एक गर्व की बात है कि हमारे जो इतिहास को, इतिहास में जो हमने झेला है, इसको हमने ठीक किया है और we have corrected the history करके एक है जो इसको मंदिर की तरफ से हम देख नहीं देखेंगे, ये आइडेंटिटी एंड एक, इसको एक प्रतीक मानेंगे हमारे एक संस्कृति पर विजय पाने की।
जी। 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 जी।
एक दूसरी तरह रही कि यहाँ पर जो गतिविधियाँ जो बढ़ेगी वहाँ पर, आर्थिक गतिविधियाँ, जैसे आपने कहा एयरपोर्ट, ट्रेन से वगैरह, ज़रूर वहाँ की जनता इसका स्वागत करेगी और ट्रांसपोर्ट टूरिस्ट बढ़ेंगे, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ बढ़ेंगे, वहाँ पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होंगी।
जी। जी।
तो वो ayodhya के लिए नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश के लिए और पूरे भारत के लिए भी होगा, क्योंकि हैदराबाद से ट्रेन जा रहे हैं, हैदराबाद से बसेस जाएंगे, हैदराबाद से फ्लाइट जाएंगे, हैदराबाद से वहाँ लोग जाएंगे, काम करेंगे, कर, मतलब हर देश के लिए हर जगह से लोगों को वहाँ पर एक इकोनॉमिक सेंटर बन जाएगा।
जी। जी। ट्रू।
वो ऑलरेडी बन गया है, अभी कितने लोग वहाँ काम कर रहे हैं, कई लोग वहाँ जा रहे हैं, आ रहे हैं।
जी।
अब जब वाराणसी जाएंगे तो अब हर प्रांत के लोग वहाँ दिखेंगे। तो इसी तरह एक मूवमेंट रहेगा और ये एक अच्छी बात है। आज नरेंद्र मोदी जी के सरकार ने इस भव्य मंदिर बनाने का जो निर्णय लिया है और प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, ज़रूर इस, इससे देश में खुशहाली आएगी, ayodhya में खुशहाली आएगी, लोगों में खुशहाली आएगी और हम सब गर्वित हैं कि ये हमारा देश, हमारे जो राजा मानते थे जिसको ये देश और ये विश्व राजा राम, उसका एक बहुत बहुत बड़ा मंदिर बनने जा रहा है। हम इसका स्वागत करते हैं।
फैंटास्टिक। आप तीनों की बातें सुनकर अ, मुझे तो ऐसे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि इतना खूबसूरत ये एक अ, समय है हमारे जीवन में, हम ये होता देख रहे हैं। हम शायद मोक्ष प्राप्ति के रास्ते पर हैं अब। <laughs> ये हम बहुत बहुत आभारी हैं, बहुत हमारा सौभाग्य है कि हाँ आज हम ऐसे समय में हैं जहां हम राम राज्य लाने की हमारे देश में एक सार्थक कोशिश कर रहे हैं। ये तो एक सामाजिक स्थिति है जहां पर हम देश को सुधारने की या देश में एक चेंज की जो लहर लाने की कोशिश कर रहे हैं, बट ये भी बहुत ज़रूरी है कि हम अपने अंदर, हम हमारे अंदर राम है, हर इंसान के अंदर राम बसा है, हम में भी ये ताकत है, हम में भी ये शक्ति है कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम की जो वैल्यूज़ थी, हम वो कहीं ना कहीं वैसा बनने की कोशिश करें। बहुत मुश्किल है, बट ये शायद हमारी एक सार्थक कोशिश है कि ayodhya की इस पावन भूमि में जब आज राम को हम वापस ला रहे हैं, हम उन्हें घर वापस ला रहे हैं, हम अपने राम को अपने देश, अपने घर जब ला रहे हैं, हम कहीं ना कहीं उनकी दी हुई सीख, उनके जैसे बनने की एक सार्थक कोशिश जीवन भर करते रहें। आज के इस एपिसोड में हमारे साथ जुड़ने के लिए रामचंद्र राव जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, प्रेमलता जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ऋषभ जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप तीनों से बात करके बहुत मज़ा आया, इतनी सारी नई नई बातें पता चली जो I am sure हमारी आज ऑडियंस देखकर ज़रूर इसके बारे में सोचेगी। जैसा हम चाहते हैं कि हम हर चीज़ गूगल करके पढ़ें और समझें, तो ये भी गूगल करिए, ये भी समझिए कि राम किस तरह के थे, क्या उनका प्रतीक था, किस तरह की उनकी वैल्यूज़ थी, और कहीं ना कहीं वैसा बनने की कोशिश करें, उस मार्ग पर चलने की हम एक कोशिश करें। मिलते हैं दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम के अगली नई प्रस्तुति में। तब तक मैं आपकी होस्ट पूनम गुलेछा आप सबसे विदा लेती हूँ। जय श्री राम।